2018 की शुरुवात हो चुकी है और हर को यही मानेगा कि उनकी लिए नया साल खुशिया लाए लेकिन सबके नसीब में नय साल की खुशी कहाँ नय साल टेंशन का पहाड ले आया है एश्वर्या राय बच्चन के लिए जहां 29 साल की एक आदमी ने ऐश्वर्या को अपनी मा बताया हम जानते हैं आपको यह सुन कर जोर का जटका जरूर लगा होगा लेकिन ये खबर काफी तीजी से वाइल होती हुई दिक रही है 29 साल के ये नओ जवान ने ऐश्वर्या को अपनी मा बताया विशाका पत्नम में रहने वाले संगीत कुमार के नाम के बाद राय शब्द आता है और इन जनाब का ये कहना है कि एश्वर्या ने उन्हें 1988 में लंडन में IVF के जरिये जन्द दिया था और तो और ये शख्स का ये भी कहना है कि एश्वर्या के मातर पिता ने उनकी फूप देखभाल भी की थी एक रिपोर्ट के दोरान शख्स ने बताया कि एश्वर्या ने इनके परिवार को छोड़ कर 2007 में अभिशेक बच्चन से शादी कर ली थी लेकिन इससे पहले ये चीज आपको और फनी लगे हम आपको बता दे कि 1988 में एश्वर्या के इवल 14 साल की थी फिलाल एश्वर्या बीजी है फने खान की शूटिंग में चहां वो राज कुमार राव और अनिल कपूर के साथ दिखेंगी अब ये देखना काफी मज़दार होगा कि एश्वर्या के साथ साथ पूरे बच्चन परिवार का इस खबर पर क्या रियाक्शन होगा वॉल्यूट की लेटिस न्यूज इन गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें 2018 की शुरुवात हो चुकी है और हर को यही माने का कि उनकी लिए नया साल खुश्या लाए लेकिन सबके नसीब में नय साल की खुश्य कहां नय साल टेर्शन का पहाड ले आया है एश्वर्या राइ बच्चन के लिए जहां 29 साल की एक आदमी ने एश्वर्या को अपनी मा बताया हम जानते हैं आपको यह सुनकर जोर का जटका जरूर लगा होगा लेकिन यह खबर काफी तीजी से वायल होती हुई दिख रही है 29 साल की यह नौजवान ने एश्वर्या को अपनी मा बताया दुशाका पत्नम में रहने वाले संगीत कुमार के नाम के बाद राय शब्द आता है और इन जनाब का यह कहना है कि एश्वर्या ने उन्हें 1988 में लंडन में IVF के जरिये जन्द दिया था और तो और यह शक्स का यह भी कहना है कि एश्वर्या के माता पिता ने उनकी फूब देख भाल भी की थी एक रिपोर्ट के दौरान शक्स ने बताया कि एश्वर्या ने इनके परिवार को छोड़ कर 2007 में अभिशेक बच्चन से शादी कर ली थी लेकिन इससे पहले यह चीज आपको और पनी लगे हम आपको बता दे कि 1988 में एश्वर्या के इवल 14 साल की थी फिलाल एश्वर्या बीजी है फने खान की शूटिंग में चहां वो राज कुमार राव और अनिल कपूर के साथ दिखेंगी अब यह देखना काफी मज़िदार होगा कि एश्वर्या के साथ साथ पूरे बच्चन परिवार का इस खबर पर क्या रियाक्शन होगा बॉलिवूट की लेटेस न्यूज इन गॉसिफ के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें